हे गाइस, अगर आप यूपीपीएससी असिस्टेंट इंजीनियर 2020 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप सबके लिए बड़ी अपडेट है। Unacademy द्वारा फाइनली आप सबके लिए मॉक टेस्ट, बिल्कुल फ्री मॉक टेस्ट यहाँ पे लॉन्च किया गया है for UPPSC assistant engineer all India mock test, जो कि लाइव यानी कि ऑन होने जा रही है सेवेंथ दिसंबर 2020 को। आप Enroll कर सकते हैं, सारी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। कोई भी ब्रांचेज हो, Mechanical, General Studies, Civil या फिर Electrical. मैं बता दूं आपके लिए टॉपिक और new syllabus and exam pattern को देखते हुए Unacademy के बेस्ट फैकल्टीज द्वारा तैयार किया गया है। आप यहां पर टेस्ट देकर अपनी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी को काफ़ी ऊपर और काफ़ी इंप्रूवमेंट पॉजिटिव व्यू में ले जा सकते हैं। और यही नहीं, यहाँ पर free question practice session Unacademy till six November, यानी कि छः दिसंबर सिक्स सॉरी छः दिसंबर को यहाँ पर फ्री क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन भी आने वाला है Unacademy के। तो आपके लिए दो दो गिफ्टेज हैं, ज़रूर Enroll करें। काफ़ी बड़ी अपॉर्चुनिटी आप सबके लिए जो कि Unacademy द्वारा गिफ्टेड किया जा रहा है। गाइस सारी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, तो यहाँ पर Enroll कीजिए। Let's crack it. Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में ऑनलाइन फॉर्म फिल करके आपको हम बताने जा रहे हैं UPPSC assistant professor online form कैसे आपको स्टेप बाय स्टेप फिल करनी है, हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। गाइस मैं बता दूं, इसमें वेरियस पोस्ट पर वैकेंसीज आउट की गई है। टोटल 200 पोस्ट के लिए वैकेंसीज निकाली गई है, जिसमें से आपका असिस्टेंट रेडियो ऑफिसर है, असिस्टेंट प्रोफेसर है, उस असिस्टेंट आर्किटेक्ट के लिए है और आपका यहाँ पे लेक्चर पोस्ट के लिए वैकेंसीज आउट की गई है। आप तो ये रही, आप देख सकते हैं यहाँ पर सीधी भर्ती आप दिखाई देगा। एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको यहाँ पे शो करेगा। स्टार्ट डेट 24 नवंबर से स्टार्ट है और इसका जो फॉर्म है आप फिल कर सकते हैं 21 दिसंबर 2020 तक। फॉर्म सबमिशन लास्ट डेट यहाँ पर क्या बता रहा है, देख सकते हैं 24 दिसंबर 2020 तक जो है ये डिपोजिशन की है और ये आपकी फॉर्म सबमिशन की है। चलिए बात करते हैं यहाँ पर यूजर इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे रीड कर सकते हैं या फिर व्यू एडवर्टाइजमेंट करके क्लिक करके अपनी वैकेंसीज टेबल जो है क्या क्या यहाँ पर रखी गई है वो भी आप चेक कर सकते हैं। किसके द्वारा, चलिए इंग्लिश पीडीएफ हम खोल लेते हैं और यहाँ से आपको शो करेगा कौन सी पोस्ट के लिए कितनी कितनी पोस्ट पर वैकेंसीज आउट की गई है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया। तो जितने भी candidate UPPSC assistant professor lecture सहित अप्लाई करना चाहते हैं ये डिटेल एडवर्टाइजमेंट जरूर रीड कर लीजिएगा। रीड करने के बाद हम चलिए बात करते हैं कैसे इसका online form step by step जो है आपको फिल करनी। तो गाइस एक वेबसाइट का लिंक मिलेगा अप्लाई ऑनलाइन करके, आपको डिस्क्रिप्शन में उस लिंक को ओपन करना है। ओपन ओपन करने के बाद बिल्कुल इसी तरह का इंटरफेस आपको शो करेगा और जस्ट यहाँ पे बगल में अप्लाई का बटन आपको दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करनी है। तो नीचे आपको जितनी भी वैकेंसीज आउट की गई है उसी के हिसाब से आपकी टोटल यहाँ पे पोस्ट दिखाई देगी। बगल में आपको यहाँ पे अस्थायी राजपत्र और यहाँ पे पे स्केल वगैरह टोटली शो करेगा। उसके बाद कितनी कितनी वैकेंसीज निकाली गई है, या सॉरी वैकेंसीज नहीं, यहाँ पे एज लिमिट शो कर रहा है। तो एज लिमिट क्या रखा गया है, इक्कीस से सत्ताईस साल। असिस्टेंट रेडियो के लिए अलग है, Assistant professor, assistant architect और आपका लेक्चर पोस्ट के लिए अलग अलग वैकें जो आपकी एज लिमिट और अपर एज लिमिट रखी गई है। तो सिंपली वहाँ पर देख सकते हैं नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर शो कर जाएगा। आप यहाँ पे व्यू भी कर सकते हैं अथवा यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पे आपको जो है वो क्लिक करना है। तो आप जिस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं उसी पोस्ट पे क्लिक कीजिएगा, यानी कि उसी पोस्ट पे राइट साइड में आपको आना है और रजिस्ट्रेशन पोस्ट पे क्लिक करना है। मान लीजिए मैं यहाँ पे असिस्टेंट रेडियो के लिए अप्लाई कर रहा हूँ, आप जो भी पोस्ट चूज करेंगे उसी पोस्ट में आप क्लिक कीजिएगा रजिस्ट्रेशन पे और यहाँ पे फाइनली क्लिक करनी। एक यहाँ पे ऑप्शन मांगा जाएगा, क्या आपने पूर्व में कभी भी लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित किसी पद हेतु ऑनलाइन पद्धति से आवेदन किया है? यदि हाँ किए हैं तो यहाँ पे यस करना अथवा नहीं किए हैं तो नो करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने आज तक नहीं किया, आपने किया तो यस कर सकते हो। उसके बाद आपकी प्रक्रिया स्टार्ट होगी। तो मैंने नहीं किया है तो यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट डिटेल्स के अनुसार यहाँ पे आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन फिल करनी पड़ेगी। सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं कैंडिडेट नेम आपको फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे फादर्स नेम या फिर आप गर्ल्स फिल कर रहे हैं, आपकी शादी हो चुकी है तो यहाँ पे जो है आप हस्बैंड नेम फिल कीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे are you domicile of UP, तो क्या आप यूपी से बिलोंग करते हो? तो मैं नहीं बिलोंग करता हूँ, आप अगर बिलोंग करते हो तो यस यहाँ पर कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पर आ जाता है are you state government employ of Uttar Pradesh, तो आप हैं तो यस करना है अथवा नहीं करना है, मैं तो नहीं हूँ। उसके बाद नेक्स्ट आता है, उसके बाद फिर से एक ऑप्शन मिलेगा have you ever been debarred from UP public service commission, तो मैं नहीं, आप यस हैं तो यस कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे अपनी कैटेगरी चूज करनी है, आप कौन से कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, क्योंकि आप अदर स्टेट से अप्लाई करेंगे तो जनरल में गिनती होगी, आप यूपी से भरेंगे तो जन आपकी E W S, S T, S C वगैरह भर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे अपने डी ओ बी फिल करनी है। सबसे पहले यहाँ पे डे फिल कीजिएगा, आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है। उसके बाद यहाँ से अपनी मंथ सेलेक्ट कीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे अपनी जो है वो ईयर सेलेक्ट कर लीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे अपनी जेंडर आपको सेलेक्ट करनी है, आप मेल हैं फीमेल हैं, यानी महिला पुरुष हैं तो महिला से अप्लाई कर रहा हो, फीमेल है तो मेल है तो मेल सेलेक्ट कीजिएगा। आर you married तो नो आप दे दीजिएगा अपने हिसाब से। और यहाँ पे अपनी मोबाइल नंबर आपको फिल करनी है, यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी फिल करनी है। ध्यान रखिएगा आप जो भी मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी फिल कर रहे हैं टोटली आपकी वर्किंग होना चाहिए, यानी कि आपका वो एक्टिव वर्क करना चाहिए, नहीं कि ईमेल आईडी फिल कर दिया उसका पासवर्ड याद नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको high school and intermediate school की आपको डिटेल्स फिल करनी पड़ेगी। सबसे पहले हाई स्कूल मांगा जा रहा है तो यहाँ पे स्टेट क्वालिफिकेशन आप दे दीजिएगा, कौन से स्टेट से आपने जो है हाईएस्ट क्वालिफिकेशन, मैं झारखंड से हूँ तो झारखंड से ही किया हूँ। नेक्स्ट यहाँ पे आपका जो भी बोर्ड होगा सेलेक्ट कर लीजिएगा। ईयर ऑफ पासिंग यानी कि आपने पास कब किया इसकी डिटेल्स आपको फिल करनी है, जो कि ऑप्शन में आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट यहाँ पे रोल नंबर आपको फिल करनी है, आपका जो भी रोल नंबर होगा वो एंटर कर दीजिएगा गाइज। नेक्स्ट आपको नीचे आना है, इंटरमीडिएट की details, have you completed intermediate, तो जी हाँ बिल्कुल, तो यहाँ पे इसको यस कर देना है। अगर आप अदर पोस्ट से अप्लाई कर रहे हैं तो आपके ऑलरेडी शो करेगा। उसके बाद सेलेक्ट इंटरमीडिएट, कोई भी एक बोर्ड सेलेक्ट करनी है, आप जो भी बोर्ड से किए हैं। उसके बाद यहाँ से अपनी जो है वो पासिंग ईयर आपको सेलेक्ट करनी है, जो कि ऑप्शन में आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट यहाँ पे अपना रोल नंबर फिल कर दीजिएगा। नेक्स्ट आपको यहाँ पे एसेंशियल क्वालिफिकेशंस की डिटेल्स आपको फिल करनी पड़ेगी। आप देख सकते हैं भारत में द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय या संस्था से इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक्स टेलीकम्युनिकेशन Electrical अभियंत्रण यानी कि इंजीनियरिंग में स्नातक की उपाधि चाहिए। और आप जिस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं उसी पोस्ट का यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, तो आपको उस पोस्ट में आपको सेलेक्ट करना है। और यहाँ पे एक्वायर्ड वाई या नो क्लिक करना है, एक्वायर्ड किए हैं तो यस करना अथवा नो कर सकते हैं। इस ग्रेड सिस्टम क्या है, यस तो नो कर सकते हैं आपके हिसाब से जो भी होगा। उसके बाद मार्क्स ऑफ रिटर्न, यहाँ पे अपनी मार्क्स फिल करनी है, आपने आपने कितना मार्क्स वहाँ पे लाया है और टोटल आपको मार्क्स कितना थे, और यहाँ पे शो कर जाएगा कि आपके ओवरऑल परसेंटेज क्या हुए हैं। आप जो भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसी पोस्ट अनुसार यहाँ पे क्वालिफिकेशन मांगी जाएगी। नेक्स्ट देख सकते हैं देवनागरी लिपि में हिंदी का कार्यकारी ज्ञान अगर आपको है तो यस करना अथवा नहीं है तो नो करना है। तो यहाँ पे यस है। उसके बाद आप देख सकते हैं ये सब में ऑलरेडी फिल होगी। नेक्स्ट के बाद क्या करना, आपने जो भी डेटा फिल किए हैं टोटली चेक कर लीजिएगा। और नीचे आना है, एक कैप्चा कोड आपको दिखाई देगा यहाँ पे, जो कि यहाँ पर एज it is enter करने के बाद वैलिडेट एंड प्रीव्यू सेक्शन पे क्लिक करना। तो यहाँ पे आप प्रीव्यू चेक कर सकते हैं, आपका टोटली दिखाई देगा। रजिस्ट्रेशन फॉर्म वगैरह आपने क्या डेटा वगैरह फिल किए हैं, आपको यहाँ पर भी टोटली सही लगे तो आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक डिक्लेरेशन मिलेगी, इसको क्लिक करना है। अगर कोई भी डेटा आपको मिसमैच लगे तो एडिट कर सकते हैं यहाँ पे और फिर से दोबारा उसको फिल कर सकते हैं। तो इस पर सिंपली क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं टिक करने के बाद सबमिट एप्लीकेशन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद एक पॉपअप आएगा, देख सकते हैं please check your registration details, यानी उसके बाद सबमिशन के बाद देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन वगैरह कर सकते हैं। उसके बाद इसको ओके कर दीजिए। तो फाइनली गाइज आपकी जो डिटेल्स है ऑलरेडी फिल हो जाएगी और आपका रजिस्ट्रेशन में हो जाएगा। देख सकते हैं congratulation you have been registered successfully. अपनी रजिस्ट्रेशन जो स्लिप है यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं और इसे स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं। नीचे आइएगा, आपको पेमेंट करने के लिए बोला जाएगा, देख सकते हैं click here to pay and the required fee. आपको जितने भी पेमेंट यहाँ पे शो कर जाएंगे और आपको जो है वो पेमेंट करनी है, तभी आगे की प्रोसेस आपकी स्टार्ट हो। तो गाइज यहाँ पे आपको क्या करना है, click here to pay the required fee, इस पे आपको क्लिक करनी है। तो एक पॉपअप आएगा, क्या आपने जो है पर्सनल डिटेल्स केयरफुली रीड कर लिया, तो मैं रीड कर चुका हूँ, तो यहाँ पे यस करना है। और अगर आप रीड नहीं करना चाहते हैं तो इस पर नो पे क्लिक करनी है। उसके बाद यहाँ से एडवर्टाइजमेंट नंबर, किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, आपकी कितनी फी है, आपकी कैटेगरी वाइज नेम वगैरह, father name, date of birth show करेगा। नेक्स्ट आपको यहाँ पे पे पेमेंट दिखाई देगा, आपका कितना भी पेमेंट लग रहा हो यहाँ पे शो करेगा। और यहाँ पे स्टेट बैंक MOPS पे आपको जो है वो क्लिक करनी है। नेक्स्ट यहाँ पे प्रोसीड फॉर एप्लीकेशन जो डिपोजिशन पे क्लिक करनी है। उसके बाद एक पॉपअप आएगा, इसको भी ओके कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे अपने पेमेंट गेटवे चूज कर सकते हैं, नेट बैंकिंग अदर बैंक से करना चाहते हैं, स्टेट बैंक डेबिट कार्ड, तो जो इजी होता है, काफ़ी इजी होता है डेबिट कार्ड से पेमेंट करने में, तो वो सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे कितना पेमेंट लग रहा है वो सर एक सेलेक्ट करेगी, उसके बाद कंफर्म करना है, दोबारा आपको रिकन्फर्म करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे कार्ड डिटेल्स वगैरह फिल करनी है। तो सबसे पहले यहाँ पे अपनी कार्ड नंबर फिल कीजिएगा, उसके बाद डेट और ईयर, एक्सपायरी डेट वगैरह फिल करना है, कार्ड होल्डर नेम फिल करनी है, सीवीवी अंडर करनी है, कैप्चा कोड एज it is enter कीजिएगा और पे नाउ पे क्लिक करना। उसके बाद आपके रजिस्टर्ड बैंक में जो मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी को एंटर करनी है और मेक पेमेंट पे आपको क्लिक करना। तो गाइस आपका पेमेंट हो जाएगा, देख सकते हैं आप। और ये रही आपकी पेमेंट की एक्नॉलेजमेंट, आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, कंप्लीटेड हो चुका है। आप इसे प्रिंट कर लीजिएगा, देख सकते हैं प्रिंट पेमेंट रिसिप्ट या फिर प्रोसीड फॉर फाइनल सबमिशन पे आपको क्लिक कर। तो सबसे पहले आप पेमेंट इसे जो है वो प्रिंट कर लीजिए और उसके बाद प्रोसीड फॉर फाइनल सबमिशन पे क्लिक करना। नेक्स्ट यहाँ पे डिटेल शो करेगा, उसके बाद क्लिक here to proceed करनी है। उसके बाद यहाँ से रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह, ट्रांजैक्शन आईडी वगैरह शो करेगा। यहाँ पे अपनी स्कैंड फाइल अपलोड करनी है, जो कि सबसे पहले आपको फ़ोटो अपलोड करने के लिए बोला जा रहा है। आप अपनी फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं फ़ोटो का डायमेंशन भी शो कर रहा है। आपका फ़ोटो 3.5 सेंटीमीटर का आपकी होनी चाहिए एंड हाइट रखा गया 4.5 और यहाँ पे अटैच सिग्नेचर होना चाहिए, मतलब आपकी फ़ोटो के साथ ही ये रही आपकी फ़ोटो और उसके साथ अटैच सिग्नेचर भी होना चाहिए गाइस। तो वो ध्यान से क्रिएट करनी है आपको। और अंदर आप देख सकते हैं रख सकते पचास के बी से जो है वो ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो गाइस देख सकते हैं बिल्कुल यहाँ से चूज फाइल करके इस तरह से फ़ोटो आपको अपलोड करनी है। ये रही फोटो और ये साथ में अटैच सिग्नेचर। उसके बाद यहाँ से एक वेरिफिकेशन कोड दिखाई देगा, एज it is enter करनी है और अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर पे क्लिक करनी है। तो यहाँ पे बता देगा गाइस फोटो अपलोडेड, मतलब अपलोडेड सक्सेसफुली। आप देख सकते हैं ये रहा आपका फोटो अपलोड हो चुका है। Proceed for final submission of application form, इस पे जो है आपको क्लिक करनी है। उसके बाद यहाँ पे कुछ ऑप्शन मिलेंगे, आप देख सकते हैं I declare that I have read the user instructions and detail advertisement, तो मैंने रीड कर चुका हूँ। यहाँ पे ओके करनी है, आप देख सकते हैं वेरियस पोस्ट पर आप क्या क्या है। ये रही आपकी एप्लीकेशन फॉर्म, इसको चेक करना है और कई सारे डिटेल्स आपको दिखेंगे और यहाँ पे जो है वो आपको फिल करनी है और कंफर्म कर सकते हैं आपने जो भी प्रीवियस डेटा जो डेटा है फिल किए हैं। यहाँ पर आपको मिल जाएगी आपका एड्रेस डिटेल्स फिल करने के लिए आप देख सकते हैं कैंडिडेट। तो अपनी एड्रेस टाइप चूज करनी है। सबसे पहले नेम को आप देख सकते हैं, ये सब आपको फिल करनी है। उसके बाद स्ट्रिप नंबर आपको फिल करनी है। अपना स्टेट नेम फिल कीजिएगा, आप कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप अपना स्टेट यहाँ पर जो है वो परमानेंट एड्रेस का जो भी आपका स्टेट होगा वो फिल कर लीजिएगा गाइस। उसके बाद इधर से आप आ जा सकते हैं हाउस नंबर, सिटी नेम और डिस्ट्रिक्ट नेम आपका क्या है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे एरिया का पिन कोड आपको फिल करनी है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं I accept for the following declaration, इसको क्लिक करके यस कर देना है और नीचे आना है प्रीव्यू फॉर्म पे आपको क्लिक करना। नेक्स्ट फॉर्म को आप दोबारा चेक कर लीजिएगा कि आपने डेटा फिल किए हैं, टोटली आप सही फिल किए हैं। आपको नीचे आनी है, नीचे आने के बाद आपको कैप्चा कोड दिखाई देगा यहाँ पे, उसको एज it is enter करनी है और सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म पे। तो गाइस फाइनली आपने एप्लीकेशन फॉर्म फाइनली सबमिट कर चुके हैं, सबमिटेड सक्सेसफुली हो चुका है। बिल्कुल इसी तरह से यूपीपीएससी का असिस्टेंट प्रोफेसर वेरियस पोस्ट का ऑनलाइन फॉर्म आपको फिल करनी है, कहीं पर भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। फिर भी आप कहीं पर भी डाउट लगे आप कमेंट कीजिए, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। यहाँ से प्रिंट एप्लीकेशन स्लिप भी डाउनलोड कर सकते हैं।
और क्लिक है टू डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक कीजिएगा तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो फाइनली ये रही गाइस आपकी एप्लीकेशन फॉर्म, आप चेक कर सकते हो और बढ़िया से अच्छे खासे से डाउनलोड करके इसे प्रिय के लिए रख भी सकते हो। यहाँ से प्रिंट का भी ऑप्शन मिल जाते हैं। तो होपफुली गाइस कहीं पर भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। वीडियो आपको पसंद आई हो लाइक करें इसे, अपने दोस्तों तक इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कुछ भी डाउट हो कमेंट करें। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इसे।